दोस्तों देखिए, ये जो आप LED bulb देख रहे हैं, ये LED bulb जलता नहीं है। तो देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है तेईस वाट का ये LED bulb है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है ये सूर्या कंपनी का LED bulb है। तो इसे किस तरह से खोला जाता है पहले आप इसे अच्छी तरह समझ लीजिए। देखिए इसे खोलने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसे देखिए इस तरह से घुमाना और इसे खींच लेना है। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, इसे थोड़ा सा घुमाना है इस तरह से और इसे इस तरफ खींच लेना। तो मैं इसे खोलता हूँ, देखिए थोड़ा सा घुमाया और इसे इस तरह खींच लिया तो ये डिफ्यूज़र खुल जाता है। मैंने इस LED bulb का वोल्टेज चेक कर रखा है, इसमें कोई वोल्टेज नहीं मिलता है। इससे मुझे क्लियर हो जाता है कि इस LED bulb का जो है circuit, यानी कि इस LED bulb का जो ड्राइवर है वो ख़राब है। तो इस LED bulb का ड्राइवर को निकालना होगा, यानी कि इस LED bulb का circuit को निकालना होगा। तो इसके लिए क्या करना होगा, देखिए यहाँ और यहाँ पर जो ये वायर सोल्डर किया हुआ है, इस वायर को और इस वायर को यहाँ से छुड़ा देना है। तो इन दोनों वायर को मैं पहले छुड़ा लेता हूँ, छुड़ाने के बाद आपको बताता हूँ कि क्या करना है। देखिए मैंने इन दोनों वायर को यहाँ से और यहाँ से छुड़ा दिए हैं। इसी तरह से आपको भी छुड़ा देना है। इसके बाद क्या करना है, इसमें देखिए तीन स्क्रू है, एक दो तीन स्क्रू है। इन तीनों स्क्रू खोलना है। तो इन तीनों स्क्रू को मैं खोल लेता हूँ, खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने तीनों स्क्रू को खोल दिए हैं। अब इसमें जो एम सी पी सी बी लगा हुआ है इसे इस तरह से उठा लेना है। ये देखिए मैं उठाता हूँ इस तरह से, इसे मैं ये उठा लिया, ये उठ गया। इसी तरह से आपको एम सी पी सी बी को निकाल लेना है, ठीक है। अब क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए इधर जो पीछे अब तरफ आप देख रहे हैं, इसे इस तरह से खींचना है, इस तरह से खींचना है। देखिए ये इस तरह से धीरे धीरे खींच लेना है, तो देखिए ये बाहर निकल जाता है। इस LED bulb के circuit को किस तरह से निकालना है, इसके लिए आपको एक एक चीज़ को ध्यान देना होगा, जो मैं बता रहा हूँ उस पर ध्यान देना होगा, तभी आप इसके LED bulb के circuit को निकाल सकेंगे, यानी कि LED bulb के इस LED bulb के ड्राइवर को निकाल सकेंगे। देखिए मैं आपको पीछे तरफ दिखा रहा हूँ, जरा ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो आप ये देख रहे हैं, ये वाला, ये वाला, इसमें Soldering नहीं लगा हुआ है, ये स्क्रू टाइप का है। इसे किस तरह से निकालना है मैं आपको बता दूँ। देखिए इसके लिए आपको इस तरह का टेस्टर या कोई स्क्रू ड्राइवर ले सकते हैं और इसे इस तरह से ऊपर की ओर उठाना है, तो ये आराम से निकल जाता है। देखिए ये इस तरह से निकल गया। इसी तरह से ये बगल वाले को निकालना है, ये स्क्रू टाइप का होता है, इसे आप इस तरह से उठाएंगे ना तो ये निकल जाएगा। कभी-कभी थोड़ा सा परेशानी होगा लेकिन ये निकल जाएगा। आपको आराम से धीरे-धीरे कोशिश करते रहना है तो ये निकल जाएगा। देखिए ये वाला थोड़ा निकलने में परेशानी कर रहा है, तो इस तरह से आपके साथ भी हो सकता है, तो आप घबराइएगा नहीं, इसे आराम से धीरे-धीरे निकालिए। देखिए निकल गया। देखिए इस ड्राइवर को निकालना है, यानी कि इस circuit को बाहर निकालना है, तो इसे इस तरह से आपको खींच खींच के बाहर निकालना होगा, तो ये निकल जाएगा। देखिए ये इस तरह से निकल गया। तो इसी तरह से circuit को निकाला जाता है, यानी कि LED bulb के ड्राइवर को निकाला जाता है। तो ये देखिए बाहर आराम से निकल गया। देखिए ये capacitor बिल्कुल सही है, capacitor में कोई problem नहीं है, बाकी सारा कुछ देखने में सही लग रहा है, देख लीजिए। तो इसे क्या करना होगा, मल्टीमीटर से चेक करना होगा, तभी पता चलेगा कि इसमें क्या problem है। जब आपको लगे कि इस circuit का सारा कंपोनेंट बिल्कुल सही है। तो आपको सबसे पहले क्या चेक करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए मैं मल्टीमीटर ले लिया हूँ। मल्टीमीटर को क्या करना है, कंटिन्यूटी के रेंज में इस तरह से सेट कर लेना है। और सबसे पहले आपको इसका Resistance चेक करना है। ये जो Resistance है ना, इसे चेक करना है। तो ये Resistance देखिए आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा यहाँ पर जला हुआ जैसा दिख रहा है, यानी फटा हुआ जैसा। तो ये Resistance ख़राब होगा, मुझे पूरा उम्मीद है। तो इसे चेक करता हूँ तो पता चलेगा कि ये Resistance ख़राब है या नहीं। तो पहले इसे चेक करना है, ठीक है। circuit में लगे हुए Resistance को कैसे चेक किया जाता है, इस पर तो मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं, आप देख ही चुके होंगे। तो मैं इस Resistance को चेक करता हूं और देखता हूं कि क्या होता है। तो देखिए इसमें रीडिंग नहीं बता रहा है, इसका मतलब है कि ये Resistance ख़राब है। अब मुझे क्या करना होगा, इस mov को चेक करना होगा, क्योंकि ऐसा भी होता है mov ख़राब होने के कारण Resistance भी ख़राब हो जाता है, इसलिए mov को चेक करना ज़रूरी होता है। तो इसे भी मैं चेक करता हूँ और mov को कैसे चेक किया जाता है इस पर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो भी आप देख ही चुके होंगे। तो देखिए इसमें कोई रीडिंग नहीं मिल रहा है, mov पर कोई रीडिंग नहीं मिल रहा है, इसका मतलब है कि ये mov बिल्कुल सही है। अब मैं इस Resistance को फिर से चेक करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए इसमें कोई रीडिंग नहीं मिल रहा है, इसका मतलब है कि ये Resistance ख़राब है। अब मुझे ये कंफर्म होना है कि इस circuit में सिर्फ Resistance ही ख़राब है, तो इसके लिए मुझे इसे MCPCB में इस तरह से जोड़ देना होगा। इसे जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इस circuit को MCPCB में अच्छी तरह से जोड़ दिए हैं। अब आपको सीरीज Line देना है, तो Line कहाँ देना है सीरीज Line, ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपको Line देना है इस circuit में, आपको देखिए ये जो रेड वाला वायर है ना, रेड वाले वायर में आपको Line नहीं देना है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कहाँ पर Line देना है, क्योंकि देखिए यहाँ से देखिए इस जगह से इस जगह पर Resistance लगा हुआ है, तो Resistance तो ख़राब है, तो यहाँ आप Line नहीं दे सकते हैं। Line मुझे देखिए या यहाँ पर ना देके यहाँ देना होगा, ठीक है। एक वायर यहाँ दे जोड़ना होगा और दूसरा वायर यहाँ जोड़ना होगा। तो आप कंफर्म हो जाएंगे कि आपका जो है LED bulb जलता है या नहीं, यानी कि Resistance ख़राब है या नहीं, ये आप कंफर्म हो जाएंगे, ठीक है। तो आप Resistance बदल सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं इसमें सीरीज Line दूंगा। देखिए आपको सीरीज Line से ही चेक करना है जब भी चेक करना है, ठीक है। तो देखिए मैं इसमें Line दे रहा हूँ और मैं एक देखिए एक वायर ब्लैक वाले वायर पर टच किया और देखिए दूसरा मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ। तो देखिए ये LED bulb जलने लगा। इससे कंफर्म हो जाता है कि हमारा Resistance ही ख़राब था। तो अब मैं इस Resistance के जगह पर दूसरा Resistance लगाऊंगा। तो मैं इस Resistance को निकालता हूं, निकालने के बाद आपको दिखाता हूं। देखिए मैंने Resistance को निकाल दिए हैं, आप Resistance का Value देख सकते हैं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस Resistance का Value क्या है। मैं जानना चाहता हूं कि आपको कितना नॉलेज अभी तक हुआ है कि Resistance का Value बता सकते हैं या नहीं। तो देखिए मैं ये दूसरा Resistance लगा रहा हूं, इसी Value का जो Resistance इसमें लगा हुआ था इसी Value का Resistance लगा रहा हूं।
तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये कितने Value का Resistance है। मैं आपको बता देता हूँ कि ये हाफ वाट का Resistance है, लेकिन कितने Value का Resistance है ये आपको कमेंट करके मुझे बताना है और ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि अगर आप सीख रहे हैं तो आप कितना सीखे हैं या कितना आपको नॉलेज है, ये जानना चाहता हूँ। तो मैं इस Resistance को लगा लेता हूँ। इस Resistance को लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैंने इसमें ये Resistance लगा दिए हैं, देख लीजिए यहाँ पर ये Resistance लगा दिए हैं, इसके जगह पर ये जला हुआ Resistance के जगह पर देखिए ये वाला Resistance लगा दिया हूँ। अब मैं इसमें Line देकर आपको दिखाता हूँ कि ये जलता है या नहीं। अब मैं इसके रेड और ब्लैक वाले वायर में Line देकर आपको दिखाता हूँ कि ये काम करता है या नहीं। तो मैं सीधी Line इसमें देता हूँ, तो देखिए ये जलने लगा, यानी कि ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब मैं इसे पूरी तरह से फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसे पूरी तरह से फिट कर दिए हैं। अब मैं इसमें सीधी Line देकर दिखाता हूँ कि ये जलता है या नहीं। तो देखिए ये बिल्कुल सही जल रहा है। तो दोस्तों एक Resistance इसमें ख़राब था जिसके कारण ये प्रॉब्लम हो रहा था। तो एक Resistance आप अगर ख़रीदने जाएंगे तो आपको एक रुपया से अधिक नहीं लगेगा, इसलिए एक रुपये में आप इस LED bulb को बना सकते हैं। अब मैं इसमें डायरेक्ट Line देकर भी आपको दिखाता हूं। तो देखिए मैं इसमें डायरेक्ट Line दे रहा हूं, तो देखिए ये बिल्कुल सही जल रहा है। अब इसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से आप एक रुपये में 23 वाट का LED bulb बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरा ये Video पसंद आया तो मेरे इस Video को लाइक और शेयर जरूर कर दें, और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।